हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आपको RovH के बारे में डिटेल से बताऊंगा ताकि आप RovH का उपयोग सही ढंग से पशु के रोगों के उपचार के क्रम में कर सकें। RovH सॉर्बिटल बेस में आने वाली मल्टीविटामिन सिरप है। सॉर्बिटल बेस में आने वाली सिरप का पशु के शरीर में अधिक अवशोषण होता है, यही मुख्य वजह है जिसके कारण RovH का अच्छा रिजल्ट मिलता है। RovH में पर 10 एम एल में विटामिन ए एक लाख बीस हज़ार आयु, विटामिन डी थ्री साठ हज़ार आयु, विटामिन ई पचास एम जी, VitaminH पंद्रह सौ M C G, vitamin C पचास एम जी, जिंक एक सौ अस्सी एम जी, कोबाल्ट एक एम जी और सेलेनियम एक एम जी मिला हुआ रहता है। इसका उपयोग छोटे बड़े सभी प्रकार के पशु में कर सकते हैं। RovH एक सौ बीस एम एल, दो सौ पचास एम एल, पाँच सौ एम एल और एक लीटर के पैकिंग में आता है। अगर आप गाभिन पशु को RovH पिलाते हैं तो यह पशु के दूध उत्पादन क्षमता को बढ़ाएगा। पशु के बच्चा देने के बाद पशु में थनैला के संभावना को कम करेगा, पशु के थन को बढ़ाएगा, मजबूत करेगा। गाभिन पशु में RovH का उपयोग करने पर पशु में बच्चा देने के समय होने वाली डेक्स्टोसिया की संभावना को यह कम करता है। पशु के बच्चा देने के बाद भी RovH पशु को पिलाया जा सकता है। बच्चा देने के बाद पशु को RovH पिलाने से पशु का दूध उत्पादन क्षमता बढ़ता है और पशु में थनैला की संभावना कम हो जाती है। अगर पशु में थन से दूध टपकने की समस्या हो तो आप पशु को RovH पिलाइए। RovH पशु के थन में उपस्थित कैरोटीन लेयर सेल्स को स्वस्थ बनाता है, कैरोटीन लेयर सेल्स को बढ़ाता है, जिससे थन से दूध टपकने वाली समस्या में काफ़ी लाभ देखने को मिलता है। RovH पशु को पिलाने से पशु का प्रतिरोध क्षमता भी मजबूत रहता है, प्रतिरोध क्षमता बढ़ता है। RovH पशु के शरीर में डब्ल्यूबीसी की संख्या को बढ़ाता है। छोटे पशु जैसे भेड़, बकरी, कटिया, बछिया में ग्रोथ को तेज़ी से बढ़ाने के लिए भी RovH को पिलाया जा सकता है। छोटे पशुओं को, मेल पशु जैसे बुल को RovH पिलाने से पशु के सीमेन का गुणवत्ता बेहतर बना रहता है। कोई भी मेल पशु हो तो उसे RovH पिलाया जाना चाहिए ताकि उसके सीमेन का गुणवत्ता बेहतर हो सके। अगर पशु में त्वचा से संबंधित या बाल झड़ने वाली रोगों से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या हो तो आप उस पशु को RovH पिला सकते हैं। बड़े पशु में RovH 10 से 20 एम एल तक प्रत्येक माह 10 दिन तक लगातार देना होता है। छोटे पशु को 3 से 5 एम एल RovH दिया जा सकता है।